तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे poem the Inchcape Rock by Robert Southey. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Inchcape Rock क्या होता है। तो दोस्तों Inchcape Rock इसे कहते हैं। आपने ज़रूर इसे किसी रिवर या किसी समुंदर में देखा होगा। ये दोस्तों शिप को डायरेक्शन देती है और जब समुंदर में पानी ज़्यादा बढ़ जाता है या घट जाता है तो इसका जो बेल है, यानी कि इस Inchcape Rock में जो बेल है वो बजने लगता है। तो दोस्तों अब हम पोएम स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं। एक बंदा है एबॉट नाम का, तो इसने एक रिवर में या एक समुंदर में इस रॉक को बनाया है, यानी कि इसने इस Inchcape Rock को एक समुंदर में बनाया है। तो इस बंदे से एक इंसान जलता है, उसका नाम है रैल्फ। तो रैल्फ क्योंकि एबॉट से जलता है तो ये नहीं चाहता कि लोग इसकी प्रशंसा करें, यानी कि लोग एबॉट की प्रशंसा करें, तो इसलिए इसने इस रॉक को तोड़ दिया। और दोस्तों आगे क्या होता है उसके लिए हम पोएम को लाइन बाय लाइन एनालाइज करेंगे। तो दोस्तों चलिए आप पोएम को लाइन बाय लाइन एनालाइज करते हैं। No stir in the air, no stir in the sea, the ship was still as she could be, her sails from heaven received no motion, her keel was steady in the ocean. तो यहाँ पर पहले स्टैंजा में कहा गया है कि एक समुंदर है और समुंदर के बीच में एक शिप रुका हुआ है, यानी कि वो शिप मोशन में नहीं है, मतलब कि वो मोशनलेस है। समुंदर भी रुका हुआ है और समुंदर में जो लहरें हैं वो भी नहीं आ रही है, मतलब कि समुंदर का जो वेव्स है वो भी रुका हुआ है। और इस शिप का जो कील है, कील दोस्तों कहते हैं शिप के नीचे वाले हिस्से को, तो ये जो हिस्सा है ना ये भी रुका हुआ है। Without either sign or sound of their shock, the waves flowed over the Inchcape Rock. So little they rose, so little they fell. They did not move the Inchcape Bell. तो यहाँ पर कहा गया है कि जहाँ पर ये शिप है वहीं पर एक Inchcape Rock है और ये जो रॉक है ना इसके ऊपर से समुंदर का पानी आ रहा है और जा रहा है। The worthy abbot of Aberbrothok had placed that bell on the Inchcape Rock. On a buoy in the storm it floated and swung, and over the waves it warning rung. तो यहाँ पर कहा गया है कि एबॉट नाम के एक बंदे ने इस रॉक के ऊपर एक बेल लगाया है। तो जब भी पानी इस रॉक के ऊपर चले जाता है, मतलब कि ये रॉक जब भी समुंदर के अंदर चले आता है तब इसमें से बेल बजने लगता है। When the rock was hid by surge well, the mariners heard the warning bell and then they knew the perilous rock and blessed the abbot of Aberbrothok. तो जब भी पानी इस रॉक के ऊपर चले जाता है तो यहाँ पर बेल बजने लगता है, तो आसपास जो भी शिप होते हैं वो समझ जाते हैं और वो आगे नहीं जाते। तो इससे क्या होता है, वो लोग मरने से बच जाते हैं और वो लोग एबॉट को ब्लेसिंग्स देते हैं क्योंकि इस एबॉट ने इस बेल को यहाँ पर लगाया है।
The sun in the heaven was shining gay, all things were joyful on that day. The sea birds screamed as they wheeled round and there was joyance in their sound. तो यहाँ से कहानी शुरू होती है। तो यहाँ पर कहा गया है कि एक दिन सूरज चमक रहा था और वहाँ का जो दिन था ना वो बहुत ही अच्छा दिन था, यानी कि जॉयफुल दिन था। द सी बर्ड्स स्क्रीम्ड, और वहाँ पर बर्ड्स आवाज़ निकाल रहे थे और उनकी जो आवाज़ है ना वो बहुत ही अच्छी आ रही थी। The buoy of the Inchcape Bell was seen a darker speck on the ocean green. Sir Ralph the rover walked his deck and fixed his eye on the darker speck. तो अब इस बेल के पास एक लुटेरा आता है। इस लुटेरा का नाम क्या है? इसका नाम है सर रैल्फ द रोवर। ये यहाँ से गुजर रहा है और इसकी आंखें पड़ती है इस बेल के ऊपर। He felt the cheering power of spring. It made him whistle, it made him sing. His heart was mirthful to excess, but the rover's mirth was wickedness. तो इस रॉक को देखते ही ना एक तरीके से ये सर रैल्फ बहुत ही खुश हो जाता है, मतलब कि ये लुटेरा खुश हो जाता है और ये एक तरीके से सीटी मारने लगता है और ये गाना गाता है और इसका जो दिल है वो भी खुशी से भर जाता है। His eyes on the Inchcape float, quoth he, my men put out the boat and row me to Inchcape Rock and I will plague the abbot of Aberbrothok. तो इस बेल को देखने के बाद ये लुटेरा अपने शिप के क्रू से यानी कि शिप के मेंबर से कहता है कि हमें इस बेल को यहाँ से हटाना है। The boat is lowered, the boatmen row, and to the Inchcape Rock they go. Sir Ralph bent over the boat and he cut the bell from the Inchcape float. तो अब यहाँ से बोट उस रॉक के पास जाता है और सर रैल्फ क्या करते हैं, ये बोट से निकलते हैं और इस बेल को यहाँ से कट कर देते हैं, मतलब कि अब ये बेल इस रॉक के ऊपर से हट गया। Down sank the bell with a gurgling sound, the bubbles rose and burst around. Quoth Sir Ralph, the next who comes to the rock won't bless the abbot of Aberbrothok. तो अब ये बेल समुंदर में गिर जाता है और इससे आवाज़ आता है और समुंदर में बबल्स आने लगते हैं। और अब यहाँ पर सर रैल्फ कहता है कि अब से यानी कि क्योंकि यहाँ से बेल हट गया है तो अब से कोई भी एबॉट की प्रशंसा नहीं कर पाएगा। Sir Ralph the rover sailed away, he scoured the seas for many a day and now grown rich with plunder stored, he steers his course for Scotland shore. तो यहाँ पर कहा गया है कि ये जो लुटेरा है ये अब बहुत जगह जाता है लूटने के लिए, तो अब इसने बहुत सारी चीज़ों को लूटा है जिससे कि ये अमीर हो गया है। So thick a haze overspreads the sky, they cannot see the sun on high, the wind hath blown a gale all day, at evening it had died away. तो यहाँ पर कहा गया है कि सर रैल्फ एक दफ़ा अपने मेंबर्स के साथ यानी कि अपने क्रू के साथ फिर से समुंदर में सफ़र कर रहे हैं और इस शिप में जितने भी लोग हैं उन्हें सूरज नहीं दिखाई दे रहा है, मतलब कि जहाँ पर अभी शिप है ना वहाँ का जो वातावरण है वो पूरा डार्क है, समुंदर अभी पूरा काला नज़र आ रहा है।
On the deck the rower takes his stand, so dark it is they see no land. Quoth Sir Ralph, it will be lighter soon, for this is dawn of the rising moon. तो अभी समुंदर पूरा डार्क है और इन्हें यानी कि शिप में जितने भी मेंबर्स हैं उन्हें लैंड नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब सर रैल्फ कहते हैं कि घबराओ मत, जल्द ही उजाला हो जाएगा क्योंकि अभी मून उगेगा, मतलब कि अभी आसमान में चांद राइज होगा तो हम सब कुछ देख सकेंगे। Can not hear said one the breakers roar for me thinks we should be near the shore now where we are I can not tell but I wish we could hear the Inchcape Bell. तो सर रैल्फ के जितने भी मेंबर्स हैं उनमें से एक कहता है कि हम अभी कहाँ आ गए, हमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है और काश यहाँ पर इंचकेप बेल होता तो हमें डायरेक्शन अपना पता चल जाता कि हम कहाँ पर है। They hear no sound, the swell is strong, though the wind hath fallen, they drift along till the vessels strike with a shivering shock. O Christ, it is the Inchcape Rock. तो अब क्या होता है, अब ये शिप आगे बढ़ता है और शिप में जितने भी मेंबर्स हैं उन्हें कुछ भी आवाज़ नहीं आता। तो अब तूफान आता है, मतलब कि हवा तेज़ हो जाती है और ये जो शिप है ना ये जाकर Inchcape Rock से टकरा जाती है। Sir Ralph the rower tore his hair, he cursed himself in his despair. The waves rush in on every side, the ship is sinking beneath the tide. Sir Ralph अब होपलेस हो जाता है और ये अपने अंदर बुरा फील करता है, यानी कि ये अपने आप को कोसता है कि क्यों इसने उस बेल को तोड़ा था। और अब लास्ट में क्या होता है, इनकी जो शिप है वो टाइड के अंदर यानी कि लहरों के अंदर डूब जाती है। But even in his dying fear, one dreadful sound could the rower hear, a sound as if with the Inchcape Bell the devil belongs was ringing his. तो अब सब कुछ ख़त्म हो जाता है, मतलब कि यहाँ पर जितने भी लोग थे शिप में वो सभी मर गए। तो अब किसी भी चीज़ का साउंड नहीं आता है। अगर साउंड आता है तो सिर्फ एक चीज़ का साउंड आता है, वो है शैतान। मतलब कि शैतान यहाँ पर सर रैल्फ को और उसकी टीम को लेने के लिए आया है। तो दोस्तों यहीं पर ये पोयम एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोयम समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ। और हाँ, एक और बात, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर ले। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ।